संभल जनपत की नई तहसिल परिसर में नाव निर्मान चेमबर कई दिन से बन रहे थे लगबग 103 चेमबर का खाका तैयार हो गया था वकिल तैयारी में राद दिन लगे थे कई लाग की लागत से ये चेमबर बन रहे थे सुबह बैटने की तैयारी थी लेकिन जब वकिल तहसिल परिसर में तकरीबन दस बजे आए देखकर दंग रह गए परिसर में सब पर बुल्डोजर से जमीन दोश कर दिया 103 चेमबर का नामों निशान तक नहीं था मलवा नजर आ रहा था यह देखकर वकिलों में रोश व्यापत हुआ सीधा आरोप संभल प्रशासन पर लगा रहे है किसी नोटिस दिये बिना ही किस लिए उनके चेमबर गिरा दिये गए इसकी वज़ा जान वकिलों ने प्रशासन से इंसाफ की मांग की है आरोप संभल प्रशासन प्रशासन पर लगा जान वकिलों में रहे है कि देखिए ऐसा है कि तुनो बार के मान अजयोगताओ ना था एक प्रस्ताओ दिया गया था कि इतने लेंड चाहिए और 116 में उनके चेमबर बना एक प्रस्ताओ दिया गया था अब फिर से बागता होगी आपस में जो तय होगा हम लोग करने में नहीं कोई दिक्कत नहीं है जो भी आपस में तय हो जाए क्योंकि आपस में तय होने के बाजूद महां पर दिक्कत होने सुन हो गई पुना ही लोग आपस में तय करने जैसा चाहिए पोई तिक्स नहीं है यह चैंबर जाए हमारे 110 का नक्सा पास बतुगा अब उसके बाद में जाए कुछ अवायत बन गाई चैंबर जिने जाए ताने गेंगे निये आज मीटिंग के निये एक जिन साब से बागता हो जी बागत में प्रसासन ने गलत कागावाई करी इसी घोर निन्ना करता झाल